Hello students, hi, welcome back to my channel learning with Divya. आज हम पढ़ेंगे students home management. Home management गृह प्रबंध का आज मैं आपको एक टॉपिक पढ़ाने जा रही हूँ और ये टॉपिक आपको स्टेप वाइज मिलेगा क्योंकि मैं आपको पढ़ाने ही वाली हूँ गृह प्रबंध के चरण। ठीक है, गृह प्रबंध जो कि आप जानते हैं home management बहुत महत्वपूर्ण एक आपके विषय है, गृह विज्ञान का एक बहुत महत्वपूर्ण आपके जो है वो क्षेत्र है, एरिया है गृह प्रबंध। ठीक है, हम गृह विज्ञान की बात करते हैं तो हम बात करते हैं पांच महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं, ये क्वेश्चन आपसे बनते हैं, तो उसमें गृह प्रबंध जो है वो सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे महत्वपूर्ण ये प्रश्न भी पूछा गया है कि भाई वो सबसे महत्वपूर्ण है। ठीक है, क्यों? क्योंकि गृह प्रबंध गृह विज्ञान से पूरी तरीके से संबंधित है। घर का प्रबंध करना, घर का प्रबंध करना मतलब घर के लोगों को संतुष्ट करना है ना, परिवार के सदस्यों को संतुष्ट करना, परिवार में प्रत्येक कार्य को संपन्न करना, मितव्ययता के साथ संपर्क करना, सूझबूझ के साथ संपन्न करना कि भाई हमारी आय भी संतुलित रहे, हमारा घर भी चलता रहे, हमारी बचत भी होती रहे और परिवार की प्रत्येक जीवन चक्र जो है, पारिवारिक जीवन चक्र, उसको कुशलतापूर्वक चलाना, यही सब तो गृह प्रबंध है, home management है। हम यही सब पढ़ते हैं, चाहे हम घर को सजाने की बात करें, चाहे हम घर को चलाने की बात करें, चाहे हम भोजन बनाने की बात करें, चाहे हम घर में किसी भी तरीके की मैनेजमेंट की बात करें, ये सब home management के अंतर्गत आता है। और ये HOME SCIENCE की एक बहुत ब्रॉड मतलब एरिया है, HOME SCIENCE से रिलेटेड है। ठीक, गृह प्रबंध आपको पता है, इसको अलग-अलग तरीके से बहुत सारे राइटर्स ने इसको जो है परिभाषित किया है। कोई इसको एक्शन ऑफ साइकिल बोलता है, है ना, कोई इसको व्यवहारिक विज्ञान बोलता है कि भाई गृह जो प्रबंध है वो व्यवहारिक विज्ञान है। ये सब डेफिनेशंस आपसे एग्जाम में पूछी जाती हैं कि ये किसने कहा, तो भाई कोटजिन कहते हैं कि गृह प्रबंध एक व्यवहारिक विज्ञान है। राजमल पी देवदास जी कहते हैं कि ये एक बांध के समान है, है ना। ग्रॉस क्रंडल कहते हैं कि ये एक मानसिक प्रक्रिया है। तो अलग-अलग तरीके से सबने गृह प्रबंध को परिभाषित किया है। जब हम बात कर रहे हैं प्रबंध की, प्रबंध एक अपने में बहुत बड़ी चीज है। प्रबंध का मतलब होता है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट अगर अपने में बहुत बड़ी चीज है, है ना। मैनेजमेंट करना, मैनेजमेंट हम यूं ही नहीं करते स्टूडेंट, कुछ स्टेप्स हैं, कुछ सीढ़ियां हैं जिनको हमें फॉलो करना ही पड़ता है, तब फिर हम क्या कर पाते हैं, मैनेजमेंट कर पाते हैं, प्रबंध कर पाते हैं। चाहे हम अपने घर की बात करें, चाहे हम अपनी पर्सनल लाइफ की बात करें, चाहे हम बिजनेस की बात करें, हम कहीं भी बात करते हैं, हर जगह मैनेजमेंट है और ये हमारे दिमाग में है। इसलिए हम बोलते हैं कि गृह प्रबंध या प्रबंध ये एक मानसिक प्रक्रिया है, है ना, और अदृश्य कौशल है, आपको दिखाई नहीं देता आप, लेकिन आज जैसे आपने एक प्लान बनाया, आपने मैनेजमेंट किया कि मुझे TGT के लिए पढ़ना है, मेरे पास ये तीन महीने हैं, इस तीन महीने में ही मुझे अपना कोर्स खत्म करना है, तो आप ये क्या कर रहे हो, आप आप मैनेजमेंट ही तो कर रहे हो, आप मैनेज ही तो कर रहे हो अपनी पढ़ाई को, अपनी लिखाई को। तो हम मैनेजमेंट अपनी लाइफ में डेली देखते हैं, डेली करते हैं, हमें दिखाई नहीं देता बट हम करते हैं। इसके कुछ स्टेप्स हैं, हमें उस स्टेप्स को फॉलो करना होता है और इन स्टेप्स के थ्रू हम मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो हम गृह प्रबंध की बात कर रहे हैं, तो गृह प्रबंध में आपको पता है चार जो है मुख्य चरण होते हैं। आयोजन, जिसे आप योजना भी बोलते हैं, ठीक है, प्लानिंग बोलते हैं, स्पेशली प्लानिंग। दूसरा होता है आपके ऑर्गेनाइजेशन, जिसे आप संगठन बोलते हैं, ठीक। तीसरा आपके होता है नियंत्रण, जिसे आप कंट्रोलिंग बोलते हैं, और लास्ट होता है आपके इवैल्यूएशन, जिसे हम मूल्यांकन बोलते हैं। मैं आज आपको पहला जो चरण है आयोजन, या फिर हम इसे योजना भी बोलते हैं, इंग्लिश में बोलेंगे प्लानिंग। देखिए स्टूडेंट, हिंदी में कई नेम आपको देखने के लिए मिलेंगे। हिंदी में आपके मैंने देखा है संगठन को भी कहीं कहीं आयोजन लिख दिया जाता है, है ना। जैसे हमने योजना बना ली, अब हमने क्या करा, उस योजना का आयोजन कर दिया, मतलब उसे आयोजित कर दिया, ऑर्गेनाइज कर दिया। तो मैं ये प्रेफर करूंगी आपको, मैं इस चीज़ के लिए एडवाइस करूंगी कि आप इंग्लिश में प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, कंट्रोलिंग और इवैल्यूएशन, ये चार स्टेप्स याद रखिए, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। एग्जाम में हिंदी में ऊपर नीचे हो जाता है, बच्चे दो शब्द की गलती की वजह से उनका आंसर गलत हो सकता है। तो मैं आपको एडवाइस करूंगी आप इन चारों स्टेप्स को इंग्लिश में याद रखिए, कोई बड़ी चीज़ नहीं है भाई। प्लानिंग, फिर ऑर्गेनाइजेशन, फिर कंट्रोलिंग, फिर इवैल्यूएशन, यही जो है आपके स्टेप्स हैं और इन्हीं स्टेप्स के थ्रू ही पूरा मैनेजमेंट प्रोसेस आपके किया जाता है। और ऐसा नहीं है कि कोई भी स्टेप इसमें से पहले कर लिया जाता है, ठीक है, पहले हम हर एक चीज़ की प्लानिंग ही करते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं स्टूडेंट्स। प्लानिंग पढ़ेंगे आज हम, थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। ये वीडियो आपको डिटेल में मिलेगा और ऐसे ही आपको चारों स्टेप्स मिलेंगे, planning, organisation, controlling and evaluation. Let's start the topic. सबसे पहले देखिए प्रबंधन, परिवार प्रबंधन प्रक्रिया या गृह प्रबंधन प्रक्रिया के चरण, वही चीज। तो परिवार जो प्रबंधन प्रक्रिया है उसके चार चरण हैं। देखिए यहीं पर लिखा हुआ है योजना, योजना को प्लानिंग बोलते हैं, आयोजन, आयोजन को ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं या ऑर्गेनाइजिंग बोलते हैं। आ, मैंने अभी आपके यूथ में भी देखा है इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है हिंदी में, अगर आप लोगों ने देखा हो, आप सबने यूथ को सॉल्व किया हुआ है, तो एक क्वेश्चन है जहां ये लिखा हुआ है कि कौन से चरण है और आपसे पूछा गया, उसमें आंसर यही है, योजना, आयोजन, नियंत्रण और आपके मूल्यांकन। तो इसीलिए मैं आपको बोलूंगी कि इंग्लिश में एक बार ज़रूर झांक लीजिएगा। कभी योजना को भी आपके आयोजन बोल देते हैं, ऑर्गेनाइजेशन को संगठन बोलते हैं, कभी आपके प्लानिंग को केवल योजना बोल दिया तो आयोजन जो है ऑर्गेनाइजेशन के लिए वो लोग यूज़ कर लेते हैं। तो एक बार इंग्लिश में आप ज़रूर देखेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर इंग्लिश में भी उन शब्दों को लिखा है। क्या है आपके चार स्टेप्स कौन कौन से हैं आपके मैनेजमेंट के, गृह प्रबंधन प्रक्रिया के चार चरण कौन से हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, वो हैं आपके planning, organising, controlling and evaluation या इवैल्यूएटिंग, ठीक है।
कंट्रोलिंग आपकी क्या है? नियंत्रण। नियंत्रण बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे प्लानिंग बहुत महत्वपूर्ण है, ऑर्गेनाइजिंग बहुत महत्वपूर्ण है, वैसे ही नियंत्रण भी बहुत महत्वपूर्ण है और अंत में मूल्यांकन करना भी बहुत महत्वपूर्ण है। ये परिवार प्रबंधन प्रक्रिया या गृह प्रबंधन प्रक्रिया के मुख्य चार चरण होते हैं। क्लियर? प्रत्येक व्यक्ति व्यवस्था करना सीखता है, मतलब मैनेजमेंट सीखता है। प्रत्येक व्यक्ति मैनेजमेंट करता है अपने जीवन में, प्रतिदिन करता है अपनी लाइफ में, चाहे अपने घर में, चाहे अपनी पर्सनल लाइफ में, चाहे अपने ऑफिस में, किसी ना किसी रूप में वह अपने साधनों की व्यवस्था करता है। और हम व्यवस्था किसकी करते हैं? हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं, चाहे फिर वो हमारे मानवीय साधन हो, चाहे फिर वो हमारे अमानवीय साधन हो। हमारे पास दो ही साधन तो हैं, जो मानवीय हैं जो हमारे अंदर निहित है, और कुछ अमानवीय हैं जो हमारे अंदर नहीं है। मैं भौतिक साधन, सामुदायिक साधन, धन, मनी, ये सब क्या है? ये सब आपके नॉन ह्यूमन रिसोर्सेस हैं, है ना, अमानवीय साधन है। तो इन्हीं को हम क्या करते हैं, इन दोनों का हम क्या करते हैं, व्यवस्थापन करते हैं, मैनेजमेंट करते हैं और अपने जीवन को सुगम और सरल बनाते हैं। क्लियर? कुछ व्यक्ति अच्छी व्यवस्था करना सीख लेते हैं, कुछ व्यक्ति अपनी व्यवस्था नहीं कर पाते हैं तो वो फेल हो जाते हैं। चाहे अपनी लाइफ की बात करें, चाहे फिर घर की बात करें, चाहे फिर हम किसकी बात करें, चाहे हम फिर ऑफिस वगैरह की बात करें या उनके बिजनेस की बात करें। तो ओवरऑल जो मैनेजमेंट है, परिवार जो गृह प्रबंधन है, वो हमें पढ़ाया क्यों जाता है? हमें इसीलिए पढ़ाया जाता है ताकि हम, क्योंकि हम HOME SCIENCE पढ़ रहे हैं, हम वो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, ताकि हम ज़्यादा अवेयर हो सकें, है ना, और लोगों को भी अवेयर कर सकें। इसलिए तो हम मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं कि भाई हमें हमेशा कोई भी काम करने से पहले पूर्व उसकी योजना बना लेनी चाहिए, मतलब प्लानिंग कर लेनी चाहिए। हम बिना प्लानिंग के कोई काम करने चलेंगे तो फिर हमारे साथ बहुत सारे दिक्कत आएगी हमें, कभी हमें उसके बजट के बारे में नहीं पता होगा, हम कुछ भी उसमें हमारे को बहुत दिक्कत आ सकती है, आप सबको पता है। हम कहीं टूर पर जाते हैं तो हम एक प्लान बनाते हैं, हमें घर में अगर पार्टी करनी है तो हमें प्लानिंग करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। तो हमें हमेशा सबसे पहले प्लानिंग कर लेनी चाहिए। प्लानिंग के बाद दूसरा स्टेप होता है उसको ऑर्गेनाइज करना, मतलब आप, आपने जो प्लान करा है अब आप उसके ऊपर अपना स्टेप ले लीजिए, आप उसको ऑर्गेनाइज कीजिए, संगठित कीजिए, आप करते हैं। फिर आप कंट्रोलिंग करते हैं, कंट्रोलिंग से आप अपनी प्लानिंग को क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं, ठीक है, अपनी प्लानिंग को आप क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं। कंट्रोलिंग एज अ टूल, नियंत्रण एक यंत्र की तरह काम करता है, ये आपकी व्यवस्थापन प्रक्रिया को एक दिशा प्रदान करता है। क्या? कंट्रोलिंग, है ना, आप नियंत्रित करके रखते हैं, जो आपने बजट बनाया है उसी के अकॉर्डिंग आपका खर्चा हो रहा है, कहीं आप ज़्यादा तो नहीं कर रहे हैं, ये सब आप किस, किसके थ्रू कंट्रोल कर पाते हैं? कंट्रोलिंग, इसी को बोलते हैं कंट्रोलिंग या नियंत्रण। और अंत में फिर हम मूल्यांकन करते हैं कि हमने जो योजना बनाई थी क्या उसी के अनुसार मेरा कार्य संपन्न हुआ या नहीं हुआ, उसको हम बोलते हैं मूल्यांकन। तो इन चार स्टेप्स को हमेशा हमें फॉलो करना चाहिए और इन चार स्टेप्स को ध्यान में रखते हुए ही हमें अपने लाइफ में जो भी काम है वो करने चाहिए। अगर हम इन चार स्टेप्स को अच्छे से फॉलो करेंगे तो हम हमेशा सफल होंगे। क्लियर है? चलिए, आज मैं केवल आपको योजना के बारे, मतलब प्लानिंग के बारे, या इसको आप आयोजन कहीं भी कुछ भी मिले लिखने के लिए हिंदी में, आप उसको पहला स्टेप प्लानिंग याद रखेंगे, ठीक है, उसके बारे में पढ़ाने जा रही हूँ।
ये देखिए, यही तो है मैनेजमेंट प्रोसेस, ये प्रबंधन की प्रक्रिया है। प्रबंधन की प्रक्रिया में क्या-क्या होता है? आयोजन, या फिर आप इसे योजना बोल दीजिए, कोई बात नहीं है, इंग्लिश में आप क्या बोलेंगे इसे? प्लानिंग बोलेंगे। फिर होता है आपके नियंत्रण। मेन तो ये तीन मानी जाती हैं, लेकिन इसके साथ आपके जो है एक और होती है ऑर्गेनाइजेशन, और फिर आता है आपके मूल्यांकन, ठीक है, इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन होता है। और एक भी एक और होता है आपके यहाँ पर जिसे हम बोलते हैं संगठन, ऑर्गेनाइजेशन। अलग-अलग विद्वानों ने, अलग-अलग लोगों ने इसकी अलग-अलग स्टेप्स दिए हैं। जैसे न्यूमैन एंड समर हैं, उन्होंने पांच स्टेप दिए हैं। ये तीन स्टेप जो हैं आपके, ये आपके ग्रॉस एंड उन्होंने सॉरी निकिल एंड डॉर्सी ने दिए हैं, है निकिल एंड डॉर्सी जो है योजना, कंट्रोलिंग और इवैल्यूएशन, ये तीन चरण जो हैं उन्होंने आपके किसने दिए हैं ये तीन चरण प्रबंधन प्रक्रिया के? योजना, नियंत्रण और मूल्यांकन, ये आपके निकिल और डॉर्सी ने दिए हैं। गृह व्यवस्था के तीन चरण उन्होंने बताए हैं। अगर हम न्यूमैन की बात करते हैं, न्यूमैन और समर की बात करते हैं या न्यूमैन की बात करते हैं, तो उन्होंने तो मैनेजमेंट की पांच स्टेप दिए हैं। लीचफील्ड जिन्होंने एक्शन ऑफ साइकिल बोला है, क्रियाओं का चक्र बोला है गृह व्यवस्था को, तो जब वो क्रियाओं का चक्र है तो उन्होंने पांच चरण बताए हैं। पांच चरण में बताते हैं वो कि क्रियाओं का चक्र ये पूरा होता है। तो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग आपके स्टेप दिए हुए हैं और ये प्रश्न आपसे बनते हैं कि किसने कितने चरण दिए हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं कि गृह व्यवस्था के तीन चरण किसने दिए हैं, तो गृह व्यवस्था के तीन चरण आपके निकिल डॉर्सी ने दिए हैं। ये जो तीन चरण हैं गृह प्रबंध प्रक्रिया के क्या क्या है? आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन, ठीक है। न्यूमैन समर ने कितने दिए? पांच दिए। लिचफील्ड ने तो इसको क्रियाओं की साइकिल बोला है, एक्शन ऑफ साइकिल बोला है, क्रियाओं का चक्र बोला है। तो कितनी क्रियाएं होती हैं उस चक्र में? कितनी क्रियाएं हैं? पांच क्रियाएं हैं। कौन कौन सी हैं? वही decision making, programming, communicating, controlling, ठीक है, री रीअपेरिजिंग, पुनः मूल्यांकन, ये सब उन्होंने दिए हैं। इसकी बात मैं कभी आपसे करूंगी क्वेश्चंस में, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। फिलहाल ये होते हैं चरण गृह प्रबंध प्रक्रिया के, जिसमें हम पहले चरण की बात करने जा रहे हैं। पहला चरण है आपकी योजना। ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि योजना प्रबंधन प्रक्रिया का सबसे महत्वपूर्ण चरण है, सबसे प्राचीन चरण है, सबसे पुराना चरण है और सबसे प्रथम चरण है। प्रश्न बनते हैं ना कि सबसे प्रथम चरण जो है आपके गृह प्रबंध प्रक्रिया का वो क्या है, तो वो है आपके योजना। नियोजन या योजना या प्लानिंग आपके वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए उपलब्ध संसाधनों का उपयोग करने के विभिन्न तरीकों का पता लगाने में आपको सक्षम बनाता है। आपके जो भी लक्ष्य हैं वो आप कैसे पा सकते हो? जब आपके पास एक प्लान होगा, आपने अपने जॉब के लिए एक प्लान बना रखा है, अपनी स्टडी का एक प्लान बना रखा है कि भाई मुझे इतना पढ़ना है, इतनी देर मुझे इतने घंटे पढ़ना है, मुझे आज ये टॉपिक्स कवर करने हैं, है ना। तो ये क्या है? ये एक प्लानिंग है। आपने प्लानिंग कर रखी है अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। प्रबंधन प्रक्रिया में नियोजन को प्रमुख गतिविधि माना जाता है और Nickel and Dorsey, Nickel and Dorsey ने ही आपके, जिन्होंने गृह प्रबंध प्रक्रिया के तीन चरण सुझाए कि पहला चरण क्या है, पहला चरण है प्लानिंग, दूसरा चरण क्या है, दूसरा चरण है कंट्रोलिंग और तीसरा चरण है इवैल्यूएशन।
वो ये बोलते हैं, निकिल एंड डॉर्सी की ये परिभाषा है क्या कि योजना व्यवस्थापन का प्रथम चरण है। तो अगर आपसे ये प्रश्न मैं पूछूं कि योजना को, प्लानिंग को, मैनेजमेंट का, व्यवस्थापन का प्रथम चरण, पहला स्टेप किसने बताया है, तो ये उनके डेफिनेशन में लिखा हुआ है, किसकी, निकिल एंड डॉर्सी की। और ये सब आपसे पूछा जाता है, आजकल एग्जामिनर बहुत स्मार्ट हो गए हैं, अलग-अलग तरीके से आपसे प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। तो योजना को, प्लानिंग को पहला स्टेप आपके निकिल एंड डॉर्सी ने ही बताया है। इससे आप परिवार की विभिन्न गतिविधियों के बारे में निर्णयों की एक श्रृंखला बना लेते हैं। ग्रॉस एंड क्रैंडल क्या कहते हैं? Gross, Crandall, Nickel Dorsey, Koontz, O'Donnell और लुइस ए एवन, ये चार राइटर्स आप याद रखिएगा home management में। कौन कौन से, सब मेरे साथ बोलेंगे। ग्रॉस एंड क्रैंडल, ठीक है, ग्रॉस एंड क्रैंडल। इसके अलावा क्या है आपके, Nickel and Dorsey, Koontz and O'Donnell और लुइस ए एवन। इन चारों ने गृह व्यवस्था में काफी सारे अपने विचार दिए हैं और इन चारों से प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। तो गृह व्यवस्था का प्रथम चरण है आपके योजना, ये किसने कहा? ये आपके बोला है प्रबंधन प्रक्रिया का प्रथम चरण है योजना, प्लानिंग, ये आपके निकिल डॉर्सी बोलते हैं। ग्रॉस एंड क्रैंडल क्या बोलते हैं? ग्रॉस एंड क्रैंडल कहते हैं कि जो आपकी प्लानिंग है, जो योजना है, ये व्यक्तिगत उद्देश्य है और निर्णयों की एक श्रृंखला है। मतलब आपके अपने पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स हैं, पर्सनल आपके कुछ उद्देश्य हैं और उसके साथ आपके पास क्या है, निर्णयों की, डिसीजंस की एक श्रृंखला है, एक सीरीज है, और ये दोनों एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। ये प्रश्न आपसे पीजीटी में 2005 में पूछा जा चुका है, ठीक है। अभी अब जब पीजीटी के और क्वेश्चंस करेंगे तब भी देखेंगे, TGT के में भी आपसे पूछा जा चुका है। तो ये चीज जो है, ये दोनों डेफिनेशंस इसी में हैं। देखिए, प्रबंधन प्रक्रिया में नियोजन को प्रमुख गतिविधि माना जाता है। इसमें परिवार की विभिन्न गतिविधियों के बारे में निर्णयों की एक श्रृंखला शामिल है। संसाधनों का उपयोग परिवार के मार्गों को लक्ष्य तक पहुंचाने के लिए बदलना, ये सब आपके प्लानिंग है। तो प्लानिंग को, योजना को प्रथम चरण मानते हैं निकिल और डॉर्सी, ठीक है। और ग्रॉस और कैंडल क्या कहते हैं कि आपके अपने पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स हैं, मतलब आपके कुछ व्यक्तिगत उद्देश्य हैं, इसके साथ साथ निर्णयों की एक श्रृंखला है, निर्णयों की मतलब डिसीजंस की आपके पास एक श्रृंखला है, और ये दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर हैं, ठीक है, दोनों एक दूसरे से एक दूसरे पर निर्भर हैं। ये इस तरीके से प्लानिंग को परिभाषित करते हैं ग्रॉस एंड क्रैंडल। तो ये दो डेफिनेशन बहुत महत्वपूर्ण है और ये दोनों ही इसी में शामिल हैं, जो कि आपकी क्या है, इंट्रोडक्शन है किसका, योजना का। तो आई होप इतनी चीज मैं आपको क्लियर कर पाई। आज ये डिटेल वीडियो है, मैं डिटेल से आपको पूरा योजना समझाऊंगी, वरना बहुत सरल है, कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन हमें एक एक पॉइंट्स के बारे में पता होना चाहिए, प्रश्न जहां से बने हम उसको आंसर कर सकें, है ना।
तो योजना क्या है आप बताएंगे मैम? योजना प्रबंधन प्रक्रिया का सबसे प्रथम चरण है। कौन कहता है प्रबंधन प्रक्रिया का सबसे प्रथम चरण आपकी योजना है? निखिल डॉर्सी महोदय कहते हैं, महोदय कहते हैं कि प्रबंधन का प्रथम चरण आपके प्लानिंग है। हमें हमेशा कोई भी काम कैसे करना चाहिए, पहले हमें एक प्लान बना लेना चाहिए, एक योजना बना लेनी चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं चलो आज हम पार्टी करते हैं, पार्टी करेंगे, हम सब पार्टी करेंगे। तो पार्टी करेंगे तो कैसे पार्टी करेंगे भाई, हम एक प्लान तो बनाएंगे, कहाँ पार्टी करेंगे, कैसे पार्टी करेंगे, कितनों को बुलाएंगे, क्या पार्टी का वेन्यू है, क्या मेन्यू है, ये सब देखेंगे कि नहीं देखेंगे। तो ये क्या है, ये प्लानिंग ही तो है, आप सब समझते भी हैं। तो प्रबंधन प्रक्रिया का प्रथम चरण है प्लानिंग, जो क्या करता है, आपको लक्ष्यों को प्राप्त करने में हेल्प करता है। आपके पास जो भी संसाधन है उसी को आपको यूज करना सिखाता है, उसी को आपको यूज करना भी है, ठीक है। आपको विभिन्न तरीके पता चलते हैं कि किस तरीके से आप अपनी प्लानिंग को कर, अपनी प्लानिंग को या आपने योजना बनाई है उसको आप जो है पा सकते हैं या उसको आप पूरा कर सकते हैं। आपको इस बात के लिए सक्षम बनाता है प्रबंधन प्रक्रिया में नियोजन को। इसीलिए प्रबंधन प्रक्रिया में नियोजन को प्रमुख गतिविधि, सबसे प्राचीन, सबसे पहला, सबसे महत्वपूर्ण सोपान माना जाता है, ठीक है। और ये क्या है, ये पारिवारिक या व्यक्तिगत लक्ष्यों की प्राप्ति और उसके साथ साथ निर्णयों की एक श्रृंखला है, और ये दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर होते हैं। ये बात ग्रॉस एंड क्रैंडल कहते हैं कि आपके अपने कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं और उन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए आपके पास डिसीजंस की भरमार है, आप कोई भी डिसीजन ले सकते हैं। और जब आपके पास ऑब्जेक्टिव है तभी तो आपके पास डिसीजन है। भाई मेरे पास ऑप्शंस हैं, मेरे पास मेरे उद्देश्य हैं, तभी तो मैं डिसीजन ले पाऊंगी। मेरे पास ऑप्शंस हैं, ये मैं रेड कलर का ड्रेस लूँ कि मैं ग्रीन कलर का ड्रेस लूँ, तभी तो मैं डिसीजन ले पाऊंगी। जब मेरे पास ऑप्शंस ही नहीं है, मेरे को एक ही चीज़ दी जा रही है कि नहीं तो मैं रेड कलर का ही ड्रेस लेना है, तो मैं डिसीजन ले ही नहीं सकती, है ना। तो ये क्या बोलते हैं कि आपके पास प्लानिंग में क्या है, व्यक्तिगत उद्देश्य है, उसके साथ साथ निर्णय की श्रृंखला है जो एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। तो I hope इतनी चीज़ आपको समझ में आई होगी योजना के बारे में। आगे बढ़ते हैं, नियोजन की या योजना की या प्लानिंग की हम विशेषताओं के बारे में जानेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानेंगे। ये विजिबल है आप लोगों को, दिख रहा है ना, कोई इशू तो नहीं है दिखने में? चलिए थोड़ा सा मैं और इसको जूम कर लेती हूँ। योजना की या प्लानिंग की निम्न विशेषताएं हैं, बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। क्या क्या? नियोजन एक निरंतर चलने वाली मानसिक प्रक्रिया है, ये बात आप हमेशा ध्यान रखेंगे। गृह प्रबंध ही आपकी एक मानसिक प्रक्रिया है। तो गृह प्रबंध में जब आप प्लानिंग कर रहे हैं या डिसीजंस ले रहे हैं, ये सब कैसी प्रक्रिया है, निर्णय ले रहे हैं, ये सब आपके मानसिक प्रक्रिया है, आपके दिमाग में है, आपके, आपकी बुद्धि में, आपके इंटेलिजेंस, आपकी ब्रेन में है, ठीक है। ये सब एक मानसिक प्रक्रिया है।
ये फ्लेक्सिबल है, परिवर्तनशील प्रक्रिया है। बिल्कुल हमेशा हमें ऐसी प्लानिंग करनी चाहिए जिसमें हम चेंजेस ला सकें, फ्लेक्सिबिलिटी हो, है ना, थोड़े लोचमय हो। ऐसे नहीं हमें कोई भी चीज़ को प्लान करना चाहिए कि नहीं हमें बिल्कुल रिजिड होकर चलना चाहिए। मान लीजिए मैं पार्टी देने जा रही हूँ मेरे फ्रेंड्स को, मैंने सोचा नहीं सबको आज मैं क्या है पिज़्ज़ा खिला दूंगी बस, लेकिन मेरे फ्रेंड्स का वहाँ मन कर गया कि नहीं भैया चलो आज थोड़ा पनीर टिक्का भी मंगा दे दिव्या, तो क्या मैं वहाँ पर रिजिड हो जाऊँगी कि नहीं मेरा तो बजट पाँच हज़ार का था, मैं कैसे पाँच सौ रुपये और खर्च कर दूँ। नहीं, मुझे अगर मैंने बजट पाँच हज़ार का बनाया है या मैंने ये सोचा मेरे दस फ्रेंड्स आएंगे, तो मैं इतनी जगह उसमें रखूं कि अगर मेरे दो फ्रेंड्स एक्स्ट्रा आ जाएं या किसी के साथ कोई एक्स्ट्रा फ्रेंड आ जाए तो मेरा बजट भी हो, है ना, मैं उसको भी एडजस्ट कर सकूं और इतनी फ्लेक्सिबिलिटी हो कि मैं अपनी प्लानिंग में कहीं पर परिवर्तन भी ला सकूं, है ना। तो ऐसे हमें प्लानिंग करनी चाहिए। नियोजन सदैव कार्य करने से पूर्व करना चाहिए। अब ये नहीं कि भैया हम चलो सब पार्टी कर रहे हैं, कुछ नहीं पता कहाँ पार्टी करनी है, किधर जाना है, सड़क पर पहुंच गए दस फ्रेंड्स, फिर सोच रहे हैं अब बताओ यार कहाँ चलना चाहिए, किधर चले, इस मॉल चले, उस मॉल चले, यहाँ चले, पिक्चर हॉल चले, कहाँ चले। तो ये वेस्ट ऑफ टाइम है, आपके समय की बर्बादी हो रही है इससे। और क्या हो रहा है, नियोजन का अब कोई फायदा नहीं है। तो प्लानिंग हमेशा आपको कार्य करने से पहले करनी चाहिए। ये नहीं कि आप कार्य करने पहुंच गए हैं कार्य क्षेत्र पर और फिर आप क्या कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, है ना। आज मैंने सोचा नहीं, मेरा दिमाग में नहीं आया और घर साफ करना स्टार्ट कर दिया। अब कोई प्लानिंग करी नहीं है घर साफ करने की। भाई घर साफ करने के लिए भी तो प्लान बनाना पड़ेगा कि सुबह जल्दी उठना पड़ेगा, पता चला उठ रहे हैं दस बजे और साफ सफाई शुरू कर दी, ना नाश्ते का पता है ना खाने का पता है, कुछ नहीं पता, तो ये गलत होता है, है ना। हमेशा कोई भी काम हमें करना चाहिए प्लानिंग से करना चाहिए। जीवन का प्रत्येक काम में हम प्लानिंग करते हैं, है ना। नियोजन एक वैज्ञानिक पद्धति है, एक वैज्ञानिक पद्धति है जो क्रमबद्ध रूप से संपन्न की जाती है। एक क्रम है, एक ऑर्डर है, उसी में संपन्न करना चाहिए। एक वैज्ञानिक पद्धति है, आपके हिसाब से ये एक विवेकशील पद्धति है, ठीक है, जहां पर आपकी इंटेलिजेंस, आपकी बुद्धि, आपकी बुद्धिमत्ता का प्रयोग होता है। नियोजन वो है। आप कोई भी प्लान बनाते हैं तो अपने दिमाग से बनाते हैं ना, अपनी बुद्धि का यूज करके, अपने विवेक का यूज करके बनाते हैं ना। नियोजन का आधार लक्ष्य और उद्देश्यों की पूर्ति करना है। अब ऐसे अर्जी फर्जी प्लानिंग नहीं करनी है कि ना तो आपका कोई ऑब्जेक्ट है, ना तो आपके कोई ऑब्जेक्टिव्स हैं, ना आपके कोई गोल्स हैं, ना कोई लक्ष्य है, ना कोई उद्देश्य है, और नियोजन हम बना रहे हैं। अब मेरा लक्ष्य है अगर कि भाई मुझे TGT पास करना है, हमारा लक्ष्य है हमें TGT में जो पास करना है, जॉब करनी है, तो ये मेरा एक लक्ष्य है, तभी तो मैंने प्लान्स बनाए हैं। चलिए, मेरा लक्ष्य है कि मुझे मेरे वाईटी में स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, तो मैं वाईटी पे अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाती हूँ, तभी तो मैं प्लानिंग करती हूँ। आपको दो दिन पहले नोटिफिकेशन देती हूँ, भले ही बीमारी के चक्कर में ना पढ़ा पाऊँ, कोई बात नहीं।
नियोजन प्रक्रिया में विभिन्न विकल्पों में से सर्वोत्तम विकल्प का चयन किया जाता है। हमेशा हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, है ना। अब चार ऑप्शंस में से एक चूज करने वाला नहीं होता है, वो तो बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव हो जाता है ना हमारे लिए, वो नहीं होता है। हमारे पास हमारी लाइफ में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। आपके पास वाईटी में बहुत ऑप्शंस है, जहां मनो वहां पढ़ो, कोई किसी को रोक थोड़ी लेता है, है ना, कोई नहीं रोक सकता है किसी को। तो आपकी प्लानिंग में आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उसमें से आप जो विकल्प आपको अच्छा लगता है, सर्वोत्तम विकल्प जो आपके लिए, आप उसको चूज करते हैं। क्लियर? नियोजन की सफलता के लिए उसका व्यावहारिक होना अत्यंत आवश्यक है। नियोजन की सफलता के लिए उसका आपके व्यवहार में होना अत्यंत आवश्यक है, आपके लिए व्यवहारिक होना अत्यंत आवश्यक है। समझ में आ रही है ये चीज? नेक्स्ट, नियोजन पूर्व अनुमानों पर आधारित एक प्रक्रिया है जिसमें कार्य को सुनियोजित तरीके से पूर्ण करने हेतु संसाधनों को संगठित किया जाता है। और आप एक बात हमेशा याद रखेंगे, जब भी गृह प्रबंध की बात आ रही है तो आपके पास साधन है, संसाधन है, ठीक है। आपको हमेशा अपने साधन, आपके संसाधन, जो भी आपके पास रिसोर्सेज यूज इस समय अवेलेबल है, उन्हीं को आपको संगठित करना है, उन्हीं को ध्यान में रखते हुए हमेशा आपको प्लान्स बनाने हैं और उन्हीं को आपको संगठित करना होता है। क्लियर है? चलिए, तो ये आपके सब हो गए क्या? ये हो गए नियोजन की विशेषताएं। क्या हो गई नियोजन की विशेषताएं? अच्छा, प्लान्स जो होते हैं उनके टाइप्स भी होते हैं स्टूडेंट्स। कुछ लॉन्ग टर्म प्लान होते हैं, कुछ शॉर्ट टर्म प्लान होते हैं, है ना। तो टाइप्स ऑफ प्लानिंग भी हम यहीं पर पढ़ लेते हैं। Types of planning, types of planning या आप बोल सकते हैं नियोजन के प्रकार, है ना, नियोजन के प्रकार। तो क्या है नियोजन के प्रकार? नियोजन आपके मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक, आप लंबे समय के लिए प्लान बनाते हैं, जैसे हमारी सरकार बनाती है, फाइव ईयर प्लान्स बनाती है, तो five year plan is a long time, है ना। पहले क्या था, पहले भाई योजना आयोग था, फाइव ईयर प्लान्स बनाता था, अब वो नीति आयोग में बदल गया है, बस इतना ही तो डिफरेंस है। लेकिन जैसे हमारी गवर्नमेंट पाँच साल के लिए प्लान बनाती है कि भाई ये जो हम योजना आरंभ करने जा रहे हैं ये पाँच साल तक पूरी होगी, या मैं अपना पर्सनल, मेरा कुछ अपना है या आपका पर्सनल है कि भाई हमें घर बनाना है, मकान बनाना है, तो ये एक लॉन्ग टर्म प्लान है आपका, है ना। आज नहीं पूरा हो जाएगा, आप उसके लिए ज़मीन खरीदोगे, देखोगे, फिर आप उस पर मकान बनाओगे, तो ये लॉन्ग टर्म प्लान है। और दूसरे होते हैं आपके short term plans. Short term plans पहला कौन सा हो गया, लॉन्ग टर्म प्लान्स, जो अधिक लंबे समय के लिए बनाते हैं आप, ठीक। दूसरे कौन से होते हैं आपके short term plans. Short term plans जैसे हमें भाई पार्टी करनी है, पार्टी करनी है तो ये शॉर्ट टर्म प्लान्स है। तो शॉर्ट टर्म प्लान्स जो होते हैं आपके, या जो आपके कम समय के लिए जो आपकी योजनाएं होती हैं, ठीक, ये आपकी ज़्यादा स्थायी होती हैं। क्या होती हैं? ज़्यादा स्थायी होती हैं।
स्थायी मतलब आपके हम कह सकते हैं स्पष्ट होती हैं। स्थायी तो नहीं बोलेंगे, स्थायी कहना गलत है, अधिक स्पष्ट होती हैं, क्लियर होते हैं आपके शॉर्ट टर्म प्लान्स। आज आपको पता है कि आज आपको इतना पढ़ना है, एक महीने में इतना कवर अप करना है, इतना सिलेबस, तो आप कवर अप करोगे। तो अगर हम बोलें जो अल्पकालिक योजनाएं हैं, शॉर्ट टर्म प्लान है, जो कम समय के लिए बनाई जाती हैं, ज़्यादा स्पष्ट होती हैं, ज़्यादा क्लियर होती हैं। हम निश्चित कर सकते हैं इसके अंतर्गत कि मुझे क्या करना है मेरे भविष्य में, क्या नहीं करना है, है ना। जबकि भाई लॉन्ग टर्म प्लान्स की बात करें तो ये इतने निश्चित नहीं होते, ये होते हैं हमारे दिमाग में होते हैं, हमारे लंबे समय के लिए अवधि दीर्घकालीन योजनाएं होती हैं, लंबे समय के लिए बनाई जाती हैं, लेकिन ये हमारे लक्ष्यों पर निर्भर करते रहते हैं, है ना। हमारे लक्ष्य, हमारे गोल्स पर निर्भर करते रहते हैं, हमारे काम पर निर्भर करते रहते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि दीर्घकालीन लक्ष्य में से और अल्पकालीन लक्ष्य में से आपके लिए ज़्यादा स्पष्ट कौन से हैं, ज़्यादा क्लियर कौन से हैं, तो आपके शॉर्ट टर्म गोल्स होते हैं, ठीक है, अल्पकालीन लक्ष्य, क्योंकि वो कम समय के लिए होते हैं, कम समय में पूरे हो जाते हैं, आप कम समय में अच्छी योजना बना सकते हैं अपने भविष्य में। अगर आपको जैसे आप फॉर एग्जांपल वही TGT के लिए आप तैयारी कर रहे हो, तो आपके पास तीन महीने का, दो महीने का टाइम है, तो आपके पास आप बना सकते हो अच्छे से, उसमें प्लान कर सकते हो, अपने गोल्स को क्लियर कर सकते हो, है ना। तो ये चीज़ होती है आपके टाइप्स ऑफ प्लानिंग में। तो हमने प्लानिंग के बारे में पहले हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या जाना। सबसे पहले तो हमने गृह प्रबंध को समझा, फिर हमने गृह प्रबंध के चरणों के बारे में जाना कि गृह प्रबंध जो है, या अगर हम मैनेजमेंट की बात करते हैं, प्रबंधन की बात करते हैं, तो प्रबंधन हमेशा आपके कितने चरणों में पूरा होता है। जो मेन चरण है वो तीन है, अलग-अलग सबने हिसाब से दिए हैं, किसी ने पांच भी बताए हैं, किसी ने तीन भी बताए हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपसे प्रश्न बनते हैं तो कहीं कहीं आपसे चार चरण भी पूछ लेते हैं, तीन चरण भी पूछ लेते हैं। आपको ऑर्डर पता होना चाहिए, और आपको ऑर्डर पता है वो ऑर्डर क्या है home management की प्रोसेस का, भाई प्लानिंग है, फिर ऑर्गेनाइजेशन है, फिर कंट्रोलिंग है, फिर इवैल्यूएशन है। पहले मैं पार्टी करने के लिए प्लान बनाती हूँ, फिर मैं सबको ले जाती हूँ, पार्टी दे देती हूँ, लेकिन मैं ये देखती रहती हूँ, कंट्रोल करती रहती हूँ कि कहीं मेरा पाँच हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार का बजट है, कहीं दस हज़ार ना खर्च हो जाए, है ना, ओवर ना चला जाए, पता चला पार्टी देने के चक्कर में सबको पिज़्ज़ा खिलाने के चक्कर में मेरा बैलेंस बिगड़ गया। और फिर मैं मूल्यांकन भी करती हूँ कि भाई मैंने जो पार्टी के लिए सोचा था, जो प्लान्स बनाए थे, हम उसमें सक्सेस हुए कि नहीं हुए। तो यही चार स्टेप्स हैं। हमेशा व्यवस्थापन हमें इन चार स्टेप्स को, इन चार चरणों को ध्यान में रखते हुए ही करना चाहिए। ये चार स्टेप्स क्या करते हैं? ये चार स्टेप्स हमें हमारे लक्ष्यों की प्राप्ति करने में, लक्ष्यों को प्राप्त करने में, है ना, और हमारे साधनों का सही उपयोग करना हमें सिखाते हैं। ये बात आप हमेशा ध्यान रखेंगे। गृह प्रबंध है तो हमारे पास साधन है और उन्हीं साधनों को हमें क्या करना चाहिए, यूज करना चाहिए। अब हम सबसे पहला चरण पढ़ रहे हैं जो कि है प्लानिंग। सबसे पहला चरण हम क्या पढ़ रहे हैं? सबसे पहला चरण है हमारा प्लानिंग, जिसे हम आयोजन बोलते हैं हिंदी में, नियोजन बोलते हैं हिंदी में, योजना बोलते हैं हिंदी में, और अंग्रेजी में बोलते हैं सिर्फ और सिर्फ प्लानिंग। क्या बोलते हैं? प्लानिंग। प्लान करना है मुझे, प्लान करना है।
और हमेशा प्लानिंग कैसे की जाती है? काम करने से पहले करनी चाहिए। ये नहीं पार्टी देनी है, पहुँच गया सड़क पे, फिर प्लानिंग कर रहे हैं अब किधर चला जाए। पहले से ही प्लान करके जाना है मुझे कि मुझे अपने सारे फ्रेंड्स को इस मॉल में ले जाना है, मैं यहाँ जाके पार्टी करूंगी, ठीक है। तो प्लानिंग आपके, और ये कैसी प्रक्रिया है? गृह प्रबंध भी आपके मानसिक प्रक्रिया है, तो उसमें आयोजन भी मानसिक प्रक्रिया है। मैंने मेरे दिमाग में सोचा हुआ है ना, कहीं कॉपी पे थोड़ी लिखा है मैंने कि मैं अपने फ्रेंड्स को इस मॉल लेके जाऊंगी, एक पूरा चिट्ठी लेटर थोड़ी लिख रही हूँ। ये मेरी मानसिक प्रक्रिया है, ये मेरी बुद्धि, मेरे विवेक से संबंधित है। क्लियर? चलिए, तो प्लानिंग को हमने जब पढ़ा तो हमने जाना कि प्लानिंग निकिल डॉर्सी भी कहते हैं, और ये बात सच भी है कि व्यवस्थापन का सबसे प्रथम, सबसे प्राचीन, सबसे पुराना, सबसे महत्वपूर्ण सोपान क्या है, तो वो है आपके प्लानिंग। सबसे महत्वपूर्ण तो खैर चारों ही महत्वपूर्ण है, ऐसा नहीं कि चारों में से कोई भी अगर एक हटा देंगे तो वो महत्वपूर्ण नहीं रहा। सबसे प्रथम की बात करते हैं, सबसे प्रथम सोपान क्या है, तो वो है आपके प्लानिंग, अर्थात योजना, नियोजन, आयोजन, आप कुछ भी बोलिए उसे। जो क्या करता है, जो हमें हमारे लक्ष्यों को प्राप्त करने में हेल्प करता है। इसके साथ साथ ग्रॉस क्रैंडल क्या बोलते हैं कि आपके खुद के व्यक्तिगत लक्ष्य हैं और आपके पास निर्णयों की बहुत सारी श्रृंखला है, निर्णयों की एक श्रृंखला है, आपके पास ऑर्डर है, आपके डिसीजंस हैं आपके पास बहुत सारे, और ये दोनों एक दूसरे से निर्भर होते हैं, दूसरे एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, डिपेंड करते हैं, तब आप प्लानिंग कर पाते हैं। ठीक, हम समझ गए। फिर हमने प्लानिंग की विशेषताएं देखी कि निरंतर चलने वाली प्रक्रिया, ऐसा नहीं है कि आज मैं जो है दूसरा काम करूंगी तो उसके लिए प्लानिंग नहीं करूंगी, मैं केवल अपनी पढ़ाई के लिए ही प्लानिंग करूंगी, घूमने के लिए प्लानिंग नहीं करूंगी, घर में खाना बनाने के लिए प्लानिंग नहीं करूंगी। हम हर एक चीज़ में प्लानिंग करते हैं या हर एक चीज़ में हम मैनेजमेंट प्रोसेस का यूज़ करते हैं। तो आप विशेषताएं समझते हैं, कार्य करने से पहले मुझे कर लेना चाहिए, है नहीं। इसके बाद हमेशा ये फ्लेक्सिबल होना चाहिए, कुछ भी आप करिए प्रोसेस हमेशा आपकी फ्लेक्सिबल होनी चाहिए, रिजिड नहीं होनी चाहिए। चाहे हम home management की बात करें, चाहे हम पूरे HOME SCIENCE की बात करें, चाहे हम एक्सटेंशन EDUCATION की बात करें, हमें अगर किसी को पढ़ाना भी है तो हमारे अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, रिजिड नहीं होनी चाहिए कोई भी चीज़, ठीक है, ताकि सरलता से सरल या मुझे कुछ परिवर्तन भी करने पड़ जाए तो मैं बच्चों को अपने सिखा सकूं, समझ सकूं। हमेशा हमारी जो भी प्लानिंग है वो फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। आगे आगे मैंने क्या बताया आपको कि प्लानिंग भी प्रकार भी पढ़ लिया हमने कि भाई प्लानिंग हमेशा दो प्रकार की होती है। एक लॉन्ग टर्म प्लान होते हैं, मतलब दीर्घकालीन योजनाएं होती हैं जो लंबे समय के लिए बनाई जाती हैं, वो हमारे लक्ष्यों पर आधारित होती हैं, हमारे लक्ष्यों पर निर्भर रहती हैं। और होती है एक आपकी अल्पकालिक योजना जिसे हम शॉर्ट टर्म प्लान बोलते हैं, ये ज़्यादा स्पष्ट होते हैं, ज़्यादा क्लियर होते हैं, क्योंकि ये कम समय में बन जाते हैं और कम समय के लिए होते हैं और हम अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं शॉर्ट टर्म प्लान बना के। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ प्लानिंग के भी कुछ स्टेप दिए हैं, जैसे हमारे मैनेजमेंट प्रोसेस के स्टेप दिए हैं ना, मैनेजमेंट प्रोसेस के आपके तीन स्टेप किसने दिए हैं भाई? निकिल डॉर्सी ने दिए हैं, प्लानिंग और कंट्रोलिंग और इवैल्यूएशन। अभी हमने लिचफील्ड की बात करी, लिचफील्ड तो बोलते ही हैं कि जो home management है वो एक्शन ऑफ साइकिल है, क्रियाओं का चक्र है। तो उन्होंने पांच क्रियाएं बता दी कि इस पांच क्रियाओं से होकर के, इस चक्र से गुजर करके आप व्यवस्थापन कर पाते हैं। न्यूमन समर बोलते हैं, वो भी पांच बताते हैं। तो वो तो आपको पढ़ना पड़ेगा कौन कौन से, हालांकि मैं क्वेश्चंस में करा दूंगी। बट प्लानिंग के भी आपके कुछ चरण हैं जो अलग अलग आपके जो विद्वान हैं, जो आपके ये जिन्होंने गृह प्रबंध में अपने विचार प्रस्तुत किए हैं, वो बताते हैं। ठीक है, तो क्या क्या चरण हैं प्लानिंग के? भाई सबसे पहले आपके पास जो समस्या है उसको आप पहचानिए, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। अब जरूरी नहीं कि हर समय समस्या ही होगी। समस्या का मतलब है कहने का आपको जिस भी जिस भी चीज के रिगार्डिंग प्लान बनाना है उसको आप पहचानिए, है ना। मुझे पार्टी देनी है तो पार्टी कोई समस्या नहीं है, हमेशा समस्या ही नहीं होती है, कभी समस्या भी हो सकती है। आपके अकॉर्डिंग आपको जो सही लगता है आप उसके ऊपर प्लान बनाइए। तो आप पहल, सबसे पहले आप अपनी जो भी समस्या है आप उसको पहचानते हैं। इन्होंने समस्या कह दिया है, आप आइडेंटिफाई द सिचुएशन बोल सकते हैं कि सबसे पहले आप अपनी सिचुएशन जो है उसको आप समझिए। अब मुझे पार्टी देनी है, मेरे को अपने फ्रेंड्स को पार्टी देनी है, तो ये मेरे क्या है सिचुएशन है, सबसे पहले मैं उसको जानूंगी। फिर विभिन्न विकल्पों की खोज करो। ग्रॉस एंड कैंडल बोलते हैं हमेशा कि आपके पास बहुत विकल्प है, आपके पास बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, आपके पास डिसीजंस की श्रृंखला है, निर्णय की श्रृंखला है, आप चूज करिए, है ना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, समस्या को अपनी परिभाषित करना है या समस्या को आपको अपनी पहचानना है, सिचुएशंस को आपको अपनी पहचानना है। फिर आपके पास क्या है, लिस्ट डाउन द ऑल्टरनेटिव्स। अब मेरे पास मेरी, मैंने सोचा भी मुझे मेरे फ्रेंड्स को पार्टी देनी है, मेरे पास ऑप्शंस है, मैं इस जीआईपी मॉल में दूं, मैं गौर सिटी मॉल में दूं, मैं आपके आई मॉल में दूं, मैं किस मॉल में दूं, मेरे पास बहुत ऑप्शंस है। या मैं पिक्चर दिखा दूं अपने फ्रेंड्स को, या चलो गेम जोन चलते हैं, मैं कुछ भी ऑप्शन चूज कर सकती हूँ, है ना। फिर जो बेस्ट ऑप्शन है उसको आप चूज कर लो। विकल्पों के बीच आपके पास इतने सारे, पहले तो मैंने लिस्ट डाउन कर लिए, मैंने अपने दिमाग में दस ऑप्शंस ले आई, चलो यहाँ चलते हैं यहाँ चलते हैं। फिर मुझे उसमें से सबसे बेस्ट मैंने चूज किया। सबसे बेस्ट क्या रहेगा जो मेरे पास भी हो, मेरे फ्रेंड्स के पास भी हो, हमें ज़्यादा खर्चा ना करना पड़े, आने जाने में हमारा पैसा ज़्यादा ना खर्च हो, टाइम ना वेस्ट हो, तो मैंने अपने जो बेस्ट ऑप्शन था उसको चूज कर लिया। ठीक है, ऑप्शन को मैंने बेस्ट ऑप्शन को चूज कर लिया। सिलेक्ट वन, एक उसमें से क्या कर लिया मैंने, सिलेक्ट कर लिया। और लास्ट में आपके होता है, अब जो भी कॉन्सिक्वेंसेस होंगे उसको आप एक्सेप्ट करो, है ना। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब है जो भी परिणाम है, अच्छा है तो आपके लिए है, बुरा है तो आपके लिए है। क्लियर है? तो यही होते हैं योजना के चरण। अलग-अलग इन्होंने राइटर्स ने अलग-अलग तरीके से बताए हैं, यही है आपके चरण। तो यही पांच चरण जो हैं ये आपके ग्रॉस एंड क्रैंडल ने दिए हैं। ये पांच चरण जो अभी हमने बात करी, यही पांच चरण आपके ग्रॉस और क्रैंडल ने दिए हैं। ठीक है, ये क्या बोलते हैं ग्रॉस एंड क्रैंडल, क्या बोलते हैं आपके? ग्रॉस एंड क्रैंडल बोलते हैं डिफाइन द प्रॉब्लम, या वही चीज समस्या को अपनी जानिए, पहचानिए, परिभाषित कीजिए, ठीक। दूसरा ये क्या कहते हैं, लिस्ट डाउन द ऑल्टरनेटिव्स, मतलब अपने सारे विकल्पों को आप ढूंढिए, सारे विकल्पों को एक जगह लिख लीजिए अपने, मतलब लिख लीजिए मतलब सारे विकल्पों को आप अपने ध्यान में रखिए, आपके पास बहुत सारे विकल्प हैं, ठीक है। फिर क्या करिए आप, एनालाइज कीजिए, मतलब देखिए कौन सा विकल्प सबसे अच्छा है आपके लिए, कौन सा विकल्प सबसे अच्छा है आपके लिए। तीसरी चीज ये यही बोलते हैं। और फिर चौथी चीज ये बोलते हैं, आप उनमें से कोई एक विकल्प आप चुन लीजिए। पहले आपने क्या करा, पहले आपने विकल्पों को अपने क्या करा, लिस्ट डाउन किया, ठीक है, सारे विकल्पों को, सारे जितने भी विकल्प हैं आपके पास आपने उनको ढूंढा। फिर आपने क्या किया, जो सबसे अच्छा विकल्प है आपने उस पर विचार किया, आपने देखा कि इन सारे विकल्पों में से कौन सा विचार सबसे अच्छा है। फिर आपने क्या किया, फिर आपने उसमें से जो सबसे बढ़िया अप्रोप्रिएट विकल्प था उसको सिलेक्ट कर लिया, उसको चूज कर लिया। और लास्ट में जो भी परिणाम है उसको आपको क्या करना होगा, स्वीकारना होगा, उत्तरदायित्व को स्वीकारना होगा। ऐसा नहीं कि हमेशा हर एक चीज नेगेटिव ही होती है स्टूडेंट, है ना। जीवन में ऐसा नहीं कि उन्होंने केवल नेगेटिव वे में बात की है, उन्होंने केवल आपको एक बताया है कि इस तरीके से प्लान आपको करना चाहिए। भाई आप प्लानिंग करो, सब जो भी समस्या है, जो भी सिचुएशन है उसको जान लो, उसके अकॉर्डिंग अपने लिस्ट डाउन कर लो, अपने जितने भी आपके विकल्प हैं उन्हें लिख लो, फिर उन विकल्पों को एक बार देख लो, चेक कर लो इसमें से कौन सा बेस्ट है, फिर उसको चूज कर लो। और फिर जो भी आपके परिणाम है भाई एनालाइज करोगे ना, लास्ट में आप उसको इवेल्युएट करोगे ना, तो जो भी परिणाम है उसको आप स्वीकार करो। कहीं कमी रह गई, कहीं ज्यादा हो गया, वो सब आप स्वीकार करो। तो ये पांच चरण जो हैं आपके प्लानिंग के, योजना के ग्रॉस एंड क्रैंडल ने दिए हैं, ठीक है। योजना के सात चरण दिए हैं आपके, सात चरण हैं लुइस ए एवन के अनुसार, ये मैंने कराया भी है, ठीक है, लुइस ए एवन के अनुसार ये मैंने कराए भी हैं। अभी मैंने एक वीडियो में क्वेश्चंस कराए थे तो मैंने ये कराया था, यहाँ पे लिखती हूँ दोबारा से। सात चरण दिए हैं इन्होंने लुइस एवन के अनुसार। इनके सात चरण क्या है, ये कहते हैं उद्देश्यों को पहले विकसित करो। वही चीज सबकी बात है, जो भी आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो भी आपके उद्देश्य हैं उन्हें विकसित कीजिए। फिर भविष्यवाणी कीजिए, मतलब भविष्य में क्या होने की संभावना है, अनुमान लेकर के आप एक भविष्यवाणी तो कर सकते हैं, आपके पास एक आंकड़ा तो है ना, आपके पास एक स्थिति तो स्पष्ट हो जाएगी ना कि मान लो अगर मैंने सोचा मैं पांच हजार रुपये खर्च करूंगी तो मैंने एक अनुमान लगा लिया, नहीं नहीं हो सकता यार मेरे छह हजार भी खर्च हो जाए, तो ये मेरी भविष्यवाणी तो है ना, मैंने आंकड़ों को लेकर एक अनुमान लगा लिया है। फिर ये कहते हैं प्रोग्रामिंग करो, कार्यक्रम का निर्माण करो, बनाओ कार्यक्रम, जाओ घूमने, करो पार्टी। फिर ये कहते हैं समय सूची बनाओ, समय अनुसूची बनाओ, मतलब स्केड्यूलिंग करो, स्केड्यूल बनाओ, अपने समय की सूची बनाओ कि हम कहाँ क्या करेंगे, अपने क्रम की सूची बना लीजिए, है ना।
बजट तैयार कर लीजिए। फिर ये कहते हैं बजट तैयार कर लीजिए। वही चीज मुझे बजट लेके चलना पड़ेगा ना, मैं कहीं भी जा रही हूँ तो एक बजट मुझे बनाना पड़ेगा ना अपना। इसके बाद क्या कहते हैं, इसके बाद कहते हैं नीति का विकास करिए और प्रक्रिया का विकास करिए। तो ये आठ चरण किसने दिए हैं? ये आठ चरण आपके लुइस एवन ने दिए। नीति का विकास करना मतलब कार्य करने के लिए आपको जो भी नीति बनानी है, जो भी दिशा बनानी है वो बना लीजिए जिससे आपके ऑब्जेक्टिव्स पूरे हो जाएं। और फिर ये कहते हैं कि अब आप अपनी प्रक्रिया का विकास करिए, आपकी जो भी प्रक्रिया है वो उसी दिशा में जाए जो आपने पूरा इतना ऑर्डर बनाया है, अपनी प्रक्रिया का विकास आप कीजिए। तो इस तरीके से सात चरण दिए हैं लुइस एवन ने। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या चरण है जो सात चरण है। सबसे पहला है आपके developing objects. Developing objects, developing objects मतलब आप क्या करिए, अपने उद्देश्यों का, उद्देश्यों का अपने ऑब्जेक्टिव्स, डेवलपिंग ऑब्जेक्टिव्स, उद्देश्यों का निर्धारण कर लीजिए, ठीक है, उद्देश्यों को विकसित कर लीजिए। दूसरा ये बोलते हैं फोरकास्टिंग। फोरकास्टिंग मतलब इसकी भविष्यवाणी कीजिए, ठीक है, क्या कीजिए, भविष्यवाणी कर लीजिए। भविष्यवाणी मतलब अपने एक अनुमान लगा लीजिए। भविष्यवाणी करना ये नहीं कि खड़े हो गए और कंस के सामने जैसे भविष्यवाणी हुई थी वो भविष्यवाणी करनी है। भविष्य में क्या होने की संभावना है, कोई भी प्लान हम बनाते हैं तो उसका मेरे फ्यूचर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, मेरे फ्यूचर में मेरे आंकड़े सही रहेंगे नहीं रहेंगे, ठीक है, वो एक भविष्यवाणी कर लेना। फिर ये कहते हैं तीसरे में कि अब आप क्या कर लीजिए, प्रोग्रामिंग कर लीजिए। प्रोग्रामिंग मतलब कार्यक्रम का नियोजन कर लीजिए। आप हिंदी में लिख सकते हैं, मैं एक एक चीज हिंदी में सेम बोल रही हूँ, ठीक है। कार्यक्रम का नियोजन कर लीजिए। फिर कहते हैं समय सूची बना लीजिए, स्केड्यूल बना लीजिए अपना, ठीक है, समय की सूची बना लीजिए, समय सूची बना लीजिए, स्केड्यूल बना लीजिए। फिर ये बोलते हैं आपसे, फिर ये बोलते हैं कि आप बजट तैयार कर लीजिए। क्या कर लीजिए, बजट तैयार कर लीजिए। अपना बजट भी आपके पास रेडी होना चाहिए, बजट तैयार कर लीजिए, बिल्कुल बजट तैयार कर लेते हैं। फिर ये बोलते हैं जो लास्ट के दो इनके हैं, सिक्स में बोलते हैं कि भाई नीति तैयार कर लो, एक नीति बना लो, ठीक है, एक प्रोसीजर बना लो अपना, एक डेवलपिंग पॉलिसी है, कोई भी पॉलिसी कोई भी नीति अपनी बना लो कि भाई मैं इसी नीति पे अपने काम करूंगी। और लास्ट जो है ये बोलते हैं कि आप अपनी प्रोसेस को डेवलपिंग प्रोसेस, तो डेवलपिंग पॉलिसीज और डेवलपिंग प्रोसीजर या प्रोसेस जो भी है आपके प्रक्रिया का विकास कर लीजिए। तो इस तरीके से सात चरण आपके दिए हैं, किसने, लुइस ए एवन ने। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है जीआईसी में, ना जाने डाइट में आ चुका है और इंपॉर्टेंट भी है। तो प्लानिंग के कुछ चरण हैं, प्लानिंग के पांच चरणों को आपके ग्राउस क्रंडल देते हैं, सात चरण लुइस एवन ने दिए हैं और मैंने आपको दोनों ही चरण बता दिए। इस तरीके से आप प्लानिंग कर सकते हैं। प्लानिंग करने से फायदा क्या होता है, क्या फायदा होता है प्लानिंग करने से? हम प्लानिंग करते हैं किसके लिए, मितव्ययता के लिए, हमेशा ध्यान रखेंगे। अनिश्चितता को दूर करने के लिए, अनिश्चितता मतलब टू ऑफसेट अनसर्टेनिटी, ठीक है। हमारे भविष्य में, हमारा भविष्य अनिश्चित होता है, हमें नहीं पता मेरे फ्यूचर में क्या हो जाए, तो मैं प्लान्स बना सकती हूँ अपने फ्यूचर के लिए, है। योजना हमारे प्लान, हमारे फ्यूचर को सिक्योर करने में हमें हेल्प करती है, हमारी अनिश्चितता को दूर करने में हेल्प करती है, हमारे उद्देश्यों को महत्व प्रदान करती है। इसके अलावा जो है योजना हमें मितव्ययता लाने में नियंत्रण करने में, मितव्ययता लाने में भी हेल्प करती है। तो इस प्रकार स्टूडेंट्स ये जो टॉपिक है ये आज यहाँ खत्म होता है। मुझे लगता है मैंने जितना डिटेल में पढ़ा सकती थी, जितना प्लानिंग को आपको समझा सकती थी, वो मैंने आपको समझा दिया है। समझ में आ रहा है आपको? इसके बाद हम बात करेंगे कंट्रोलिंग की। ऑर्गेनाइजेशन भी बता दूंगी मैं आपको, ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लेंगे, पहले संगठन की, फिर कंट्रोलिंग, फिर इवैल्यूएशन। इस तरीके से आपके पास home management का एक ये टॉपिक जो है बहुत important, process of home management, जो कि देखने में लगता है बहुत सरल है, बहुत सरल है भी सरल, लेकिन जब हम इसकी डेप्थ में जाते हैं ना तो कुछ चीजें ऐसी हैं कि एग्जामिनर वहां से क्वेश्चन बना लेते हैं ताकि आपके वो क्वेश्चन अच्छे से हो सके। इसके लिए मेरा ये एक प्रयास था छोटा सा। आई होप मैं आपको क्लियर कर पाई हूँ, हिंदी मीडियम में समझा पाई हूँ। मैं बहुत कोशिश करती हूँ बच्चे की आपसे हिंदी में ही समझाऊँ। मैं खुद हिंदी मीडियम की पढ़ी हुई हूँ, मैं अंग्रेजी मीडियम की नहीं पढ़ी हुई हूँ, लेकिन मैं बायलिंगुअल पढ़ाने की कोशिश करती हूँ क्योंकि कुछ इंग्लिश मीडियम वाले प्रॉपर बच्चे हैं जो बहुत परेशान हो जाते हैं कि मैम हमें कहीं क्लास नहीं मिलती इंग्लिश में, तो मैं सोचती हूँ उनका थोड़ा बहुत भला कर पाऊँ मैं भी। और बाकी मैंने आपको पूरी कोशिश करी है समझाने की। अगर आपको अच्छा लगा है वीडियो तो do like, do subscribe, do share my channel. Thank you so much guys. Next video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम मिलेंगे, वहाँ हम संगठन के बारे में पढ़ेंगे। क्लास को शेयर कर दीजिएगा and always support women empowerment. अपने आप को बचानिए, अपनी शक्ति को बचानिए और स्वयं का ध्यान रखिए। चलिए bye bye students, bye bye.